नमस्कार दोस्तों, पशु को restrain करना यानी कि काबू करना उतना ही ज़रूरी है जितना पशु को ट्रीटमेंट करना, क्योंकि अगर आप जानवर को अच्छी तरह restrain कर लेंगे, यानी कि उसको काबू कर लेंगे, ज़मीन पर अच्छी तरह गिरा लेंगे, तभी जाकर आप किसी भी तरह का ऑपरेशन या फिज़िकल examination उस पशु पे कर सकते हैं जो फ्रिशियस है, जो टांग मार रहा है। खास करके जब आप उस पशु के थन को या पल्ले को चेक करना चाहते हैं तो वो हाथ नहीं लगाने दे रहा, तो आप इस मेथड से बिना मैन पावर के एक आदमी पशु को आसानी से गिरा सकता है। किसी भी तरह की चोट या इंजरी पशु को इस मेथड में नहीं आती है, वो बड़े ही मज़े से गिर जाता है। ये reuff's method है, इसमें लंबी रस्सी का यूज़ करना पड़ता है और इसको हम लोकल लैंग्वेज में पेटी मेथड बोलते हैं। जैसे कि मैंने इसमें इस रस्सी का यूज़ किया है, आप देखिए किस तरह से रस्सी को गांठ लगाकर पशु के गले में डालते हैं ताकि गिरने के बाद रस्सी टाइट ना हो और पशु को सांस लेने में प्रॉब्लम ना हो। उसके बाद पशु के पेट के पूरे एरिए को दो जगह पे रस्सी को टाइट किया जाता है और लास्ट में जब हम रस्सी को पीछे खींचते हैं तो पशु बड़े ही आसानी से एक ही झटके में गिर जाता है। किसी भी तरह की परेशानी पशु को नहीं होती है। एक ही आदमी पशु को गिरा सकता है इस मेथड से। आप देखिए, उसके बाद आपने पशु की गर्दन को पकड़कर रखना है और पीछे वाली बची हुई रस्सी से उसकी पीछे वाली टांगों को बांध देना है। अब आप पशु के ऊपर किसी भी तरह का फिजिकल examination या ऑपरेशन बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। इस मेथड से आप अपने पशु को कंट्रोल कर सकते हैं, ज़मीन पर गिरा सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में आप शेयर करें, लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।